हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, आपकी फैमिली में भी सब लोग अच्छे होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट आज का सेशन होने वाला है because आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि government college और govt University दोनों में क्या डिफरेंस होता है। अभी आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो, बहुत ज़रूरी है इन चीज़ों की जानकारी होना, बहुत ज़रूरी है आपके लिए अभी ये सारी इंफॉर्मेशन पता होना, because आपको जानकारी सबसे लेनी है, लेकिन सटीक जानकारी आपको कहाँ से और कब मिलेगी वो आपको पता होना ज़रूरी है, राइट। बोलते हैं ना कि अधूरा ज्ञान, अगर किसी को अधूरा ज्ञान है उससे अच्छा है कि उसे ज्ञान ही नहीं है, वो ज़्यादा बेटर है। तो आपको अधूरा ज्ञान नहीं रखना है, सारी जानकारी सटीक और सही लेनी है। अब उन स्टूडेंट की भी मैं बात करूंगी जो कि टारगेट कर रहे हैं बी फार्मेसी को एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू, या फिर टारगेट कर रहे हैं डी फार्मेसी को एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू। ऐसे स्टूडेंट ही ऐसे टॉपिक सर्च करेंगे कि भाई government college क्या होता है, govt University क्या होती है, दोनों में डिफरेंस क्या होता है। अदरवाइज जो 90% यूथ है वो तो खराब हो चुका है इंस्टाग्राम रील्स में, स्नैपचैट में, बस उन्हीं में लगा रहता है, है ना। बाकी जो 10% बच्चे हैं वही वैल्यूएबल है और वही कुछ ना कुछ करके दिखाएंगे अपनी लाइफ में, और सिर्फ उन्हीं के लिए स्कोप है। अदरवाइज जो हमें सुनने को मिलता है ना कि सरकार रोजगार नहीं दे रही है, गवर्नमेंट ने वैकेंसी नहीं निकाली, ऐसा नहीं निकाला, वैसा नहीं निकाला। अगर आप फार्मा की भी देखें ना, डेली बेसिस पे जॉब वैकेंसी आ रही है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो गवर्नमेंट सेक्टर हो, जॉब तो निकल रही है ना डेली बेसिस पे। आप यकीन नहीं करेंगे, डेली बेसिस पे वैकेंसीज आ रही हैं। और 2023 में तो इतनी ज्यादा वैकेंसीज आनी है कि पूछो ही मत। तो जो ये बोलते हैं ना कि स्कोप नहीं है, वो 90% वाले हैं, क्योंकि आंकड़ा ही इतना बड़ा है भाई, 90% स्टूडेंट जो कि कुछ करना ही नहीं चाहते हैं लाइफ में, जिन्हें एंट्रेंस एग्जाम का ई भी नहीं पता होगा, ऐसे स्टूडेंट का क्या होगा? कुछ नहीं हो सकता। वो बेरोजगार ही रहेंगे या फिर वो लेबर की नौकरी करेंगे फार्मेसी करने के बाद भी या कोई भी प्रोफेशनल कोर्स करने के बाद भी। बट जो 10% है वो स्टूडेंट बहुत आगे निकल जाते हैं, क्योंकि उन्हें अपने करियर का पता है। जब वो एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने के लिए तैयार, तैयारी कर रहे हैं, तैयारी करने के लिए सारी चीजें पहले से देख रहे हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता, राइट। अब बात कर लेते हैं भाई government college और govt University में क्या डिफरेंस होता है। तो मैं आपको सबसे पहले गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज बता देती हूँ। तो वो दो टाइप से होती हैं, first central universities, second state government universities. Central universities कौन सी होती हैं? जो कि हमारे इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू जो यूनिवर्सिटीज चलाई जाती हैं, ठीक है, जैसे कि जो कि जिन्हें कि हम इंडिया की सेंट्रल लेवल की यूनिवर्सिटी बोलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ आपकी फार्मेसी के लिए, सबसे नंबर वन पे है अभी की अगर मैं बात करूं तो असम यूनिवर्सिटी, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, इसके अलावा डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय और नेशनल ट्रिबल यूनिवर्सिटी है ना, और Indira Gandhi national tribal university है। उसके बाद आपकी बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटी हैं, ठीक है, जो कि बी फार्मेसी करवा रही है, डी फार्मेसी करवा रही है सी यू ई टी के through. Otherwise all over India में ये बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं, वह बेस्ट विश्वविद्यालय हैं। किसके लिए?
सी यू ई टी के लिए, ठीक है जी, सी यू ई टी के लिए या बी फार्मेसी के लिए आप बोल सकते हैं, और डोमेन सब्जेक्ट्स के साथ ही करवा रही है, तो उसकी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी, अभी ज़्यादा लंबा हो जाएगा और टॉपिक से हम भटक जाएंगे वरना। तो अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी और दूसरा state government university. Government universities जो होती हैं वो दो टाइप से होती हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज मैंने आपको बता दी जो कि केंद्र, अ, शासक, अ, के अंडर आती हैं, ठीक है, केंद्रीय विश्वविद्यालय भी बोल सकते हैं। दूसरी आ जाती है स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी, जैसे कि फॉर एग्जांपल यूपी, जो कि उत्तर प्रदेश सरकार, अ, हेल्ड करेगी, उसके सारे जितने भी नियम कानून होंगे वो यूपी गवर्नमेंट बनाएगी। जैसे कि A K T U, doctor A P J Abdul Kalam विश्वविद्यालय जो कि यहाँ पे है, ठीक है, मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो इस तरीके के जो विश्वविद्यालय हैं ये कहलाएंगे स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज, लेकिन है ये यूनिवर्सिटीज। अब बात कर लेते हैं मैम, यूनिवर्सिटीज तो ठीक है ये हो गई, यहाँ पे भी क्या एडमिशन होते हैं? जी हाँ, यूनिवर्सिटीज में भी एंट्रेंस, एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन होते हैं यूनिवर्सिटीज में। जैसे कि फॉर एग्जांपल AKTU, AKTU से एफिलेटेड तो हजारों कॉलेज हैं, लेकिन क्या हजारों कॉलेज सारे के सारे गवर्नमेंट हो गए? नहीं, वो उनसे एफिलेटेड कॉलेजेस हैं जिन्हें कि वो एफिलेशन देती है एकेटीयू कि हाँ आप उत्तर प्रदेश के अंदर मेरे थ्रू बी फार्मेसी करवा सकते हो, बट वो प्राइवेट सेक्टर होगा पूरा कंप्लीटली। बस हाँ, जो आपको मार्कशीट मिलेगी वो एकेटीयू की मिलेगी, प्राइवेट यूनिवर्सिटी की नहीं होगी, वो govt University की होगी। लेकिन उसमें फीस स्ट्रक्चर जो हो गया, पढ़ाई जो होगी, वो सब उस कॉलेज के लेवल पे होगा, राइट? क्लियर हुआ? अब बात कर लेते हैं कि मैम क्या उस एकेटीयू यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी के अंदर ही हमारा एडमिशन हो जाएगा? जी हाँ, छियासठ सीट है बी फार्मेसी की एकेटीयू विश्वविद्यालय में, छियासठ सीट, ठीक है। तो वहां पे जो छियासठ बच्चे हैं जो कि ऑल इंडिया रैंक में आएंगे, जिन्होंने एकेटीयू को सेलेक्ट किया होगा, उन स्टूडेंट्स का वहां पे एडमिशन हो जाएगा एंट्रेंस एग्जाम सीयूईटी के through, common university entrance test. क्या इंडिया की सारी यूनिवर्सिटी इस टेस्ट के थ्रू एडमिशन लेती है? जी नहीं, इंडिया की जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है वो सब इस टेस्ट के थ्रू एडमिशन लेती है क्योंकि उनके लिए कंपलसरी है। सीयूईटी उन यूनिवर्सिटीज के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो यूनिवर्सिटीज हैं उनके लिए कंपलसरी है। अदरवाइज जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज हैं उनका अपना मत है कि हाँ वो सीयूईटी के थ्रू जाना चाहती है या अपना अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहती हैं। तो जो एकेटीयू यूनिवर्सिटी है वो सीयूईटी के थ्रू एडमिशन ले रही है। क्लियर हुआ? अब बात कर लेते हैं government Colleges की। government Colleges क्या होते हैं? government Colleges जैसे कि फॉर एग्जांपल एकेटीयू विश्वविद्यालय है, एकेटीयू विश्वविद्यालय से जो एफिलेटेड है दो government college हैं, ठीक है, हजारों कॉलेज उससे एफिलेटेड हैं जो कि फार्मेसी करवा रहे हैं, ठीक है। ऐसे भी बहुत, अ, मतलब हजारों कॉलेज हैं फार्मेसी करवाने वाले, लगभग, अ, मेरे हिसाब से कॉलेजेस जो हैं वो तीन सौ के प्लस हैं जो कि फार्मेसी करवा रहे हैं एकेटीयू से एफिलिएशन के बाद, ठीक है।
इसके अलावा उसमें से लगभग दो से तीन कॉलेजेस ऐसे हैं जो कि government college हैं, जो कि फार्मेसी करवा रहे हैं, लेकिन एफिलिएशन उन्हें मिला हुआ है किससे, एकेटीयू यूनिवर्सिटी से, लेकिन वो government college हैं, ठीक है। government college का मतलब क्या होता है, जो कि किसी govt University से एफिलिएटेड हो, बट गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि वो भाई मेरी ब्रांच है, सारा सब कुछ उसका होल्ड कौन करेगी, यूनिवर्सिटी अपने लेवल पे करेगी, ठीक है। वो कहलाएँगे government Colleges. क्या उन्हें किसी के एफिलिएशन की जरूरत पड़ती है? बिल्कुल पड़ती है। बिना यूनिवर्सिटी के एफिलिएशन के वो नहीं चल सकते। फॉर एग्जाम्पल ब्रांचेस सारी की सारी एकेटीयू की है, जितने भी हजार प्लस कॉलेजेस एफिलिएटेड हैं एकेटीयू से, सब एकेटीयू के हैं, सबको एफिलिएशन वहाँ से मिला हुआ है। लेकिन government Colleges जो होते हैं उनका ईच एंड एवरीथिंग जो विजिट करता है, जो देखता है, देख रेख रखता है, वो सब विश्वविद्यालय रखता है। मेन ब्रांच बोल सकते हैं, मेन ब्रांच बोल सकते हैं हम government college को, गवर्नमेंट विश्वविद्यालय की। वहीं पे जो private Colleges हैं वहां पे बोल सकते हैं कि फ्रेंचाइजी दे दी है अलग-अलग कॉलेजेस को, फ्रेंचाइजी वो अपने हिसाब से चला रहे हैं। कुछ रूल्स रेगुलेशन होंगे कि भाई हमारे नाम से होगा, एकेटीयू से एफिलेटेड है, वहां का उसे एफिलिएशन मिला हुआ है, रूल्स रेगुलेशन वो उसके थ्रू फॉलो कर रहा है, ठीक है, बस इतना हो जाएगा। उसके अलावा एकेटीयू का उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होगा। क्लियर हो रहा है? रजिस्ट्रेशन वहां के थ्रू होंगे, एडमिशन प्रोसेस, मार्कशीट देना, ये सारे प्रोसेसर एकेटीयू के थ्रू होंगे और इसके अलावा एकेटीयू का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है? जो private Colleges होते हैं उनमें एफिलेटेड वो भी हैं, वो भी एफिलेटेड है यूनिवर्सिटी से, बट वो बताया ना मैंने, जो government Colleges हो गए वो इस यूनिवर्सिटी की मेन ब्रांच हो गई, और जो आपके private Colleges हो गए वो सब फ्रेंचाइजीज हो गई इस यूनिवर्सिटी की। क्लियर हुआ? I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो आपको government college और दूसरी गवर्नमेंट विश्वविद्यालय दोनों में डिफरेंस समझ में आया होगा। गवर्नमेंट विश्वविद्यालय मैंने बताया दो टाइप से होते हैं, सेंट्रल और स्टेट, ठीक है। सेंट्रल क्या होते हैं, स्टेट क्या होता है। ऐसे ही सेंट्रल जो विश्वविद्यालय होते हैं उनसे भी एफिलेटेड इसी तरीके से कॉलेजेस होते हैं, वो भी बहुत सारे होते हैं private Colleges. अलग अलग यूनिवर्सिटी अलग अलग तरीके से होती है और ज़रूरी नहीं है। देखो क्या होता है, मोस्टली जो जैसे विश्वविद्यालय है अपना उत्तर प्रदेश में, इसका जो मेन ब्रांच होगा जैसे एकेटीयू है, ठीक है, doctor APJ Abdul Kalam technical university कहाँ है, लखनऊ में है। इधर चले जाओ आरजीपीवी यूनिवर्सिटी, राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय भोपाल में है, जो राजधानी होगी वहीं स्थित होंगे। लेकिन जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज होती है उनके लिए कोई सिटी या फिर कोई भी जगह मैटर नहीं करती, ठीक है। जैसे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश के सागर जिले में है, सागर जिला जो है वो डॉक्टर हरि सिंह गौर के नाम से ही जाना जाता है, अदरवाइज वहां कुछ है ही नहीं ऐसा।
सिर्फ वहाँ हरि सिंह गौर के नाम से वो जाना जाता है। तो आप लोग खुद सोच के चलो कि भाई हरि सिंह गौर के नाम से वो चल रहा है, अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं होता। लोकेशन मैटर नहीं करती सेंट्रल विश्वविद्यालय के लिए, वो कहीं भी हो सकता है क्योंकि वो भारत की किसी भी जगह में हो सकता है। लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट के विश्वविद्यालय होते हैं वो सब, अ, मोस्टली कहाँ मिलेंगे? मोस्टली क्या 99.9%, अ, सारे के सारे विश्वविद्यालय राजधानी में ही मिलेंगे। जैसे उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन है? लखनऊ, तो लखनऊ में स्थित है, है ना। वहाँ की, अ, मध्य प्रदेश की भोपाल, तो भोपाल में स्थित है। तो इस तरीके से ही सारे विश्वविद्यालय उस पर्टिकुलर स्टेट के राजधानी में स्थित होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ज़्यादातर जैसे कि, अ, यूपी हो गया, यूपी में सारे कॉलेजेस मोस्टली मिलेंगे जो कि, अ, बी फार्मेसी करवा रहे हैं। मोस्टली, मोस्टली, मोस्टली 99% कॉलेजेस ऐसे होंगे जो कि एफिलेटेड होंगे किससे? एकेटीयू यूनिवर्सिटी से, क्योंकि एकेटीयू यूनिवर्सिटी ही एक ऐसी यूनिवर्सिटी है ये उत्तर प्रदेश के अंदर जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज करवाती है, स्मूथली रन करवाती है, बेहतरीन इसका सारा कंसेप्ट होता है, रूल्स रेगुलेशन होता है, तो इसी के थ्रू होता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में जो डी फार्मा करवाने वाली, अ, जो एक अथॉरिटी है वो है बी टी यू पी, ठीक है। अ, ठीक है जी, तो ये हो गया। अब I hope आपको समझ में आया होगा बोर्ड ऑफ टेक्निकल उत्तर प्रदेश, इसके बोर्ड के थ्रू ही, मतलब बोर्ड के थ्रू ही होता है यहाँ पे, अ, डी फार्मेसी, लेकिन ऐसा वहाँ पे नहीं है, मध्य प्रदेश में नहीं है, वहाँ पे आरजीपीवी यूनिवर्सिटी ही बी फार्मा करवाती है, वही डी फार्मा करवाती है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, दोनों, दोनों, दोनों के लिए बी फार्मा और डी फार्मा के लिए बोर्ड अलग है। लेकिन सी यू ई टी एक ऐसा कॉमन एग्जाम आया है जिसमें कि आप बी फार्मा भी कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप डी फार्मा भी कर सकते हैं, अलग अलग आपको नहीं जाना पड़ेगा, अलग अलग टेस्ट आपको नहीं देने पड़ेंगे, ठीक है जी। तो I hope आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे, सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट सेशंस मेरे आने वाले हैं बैक टू बैक, जिसमें कि मैं आपको यूपी की इंपॉर्टेंट कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के बारे में बताऊंगी, राजस्थान का, मध्य प्रदेश का, बिहार के सारे स्टेट के कॉलेजेस बताने वाली हूँ, वो भी N I R F। N I R F का मतलब नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क, मतलब ये एक ऐसा अथॉरिटी बना रखी है गवर्नमेंट ने जो कि हर साल पूरे साल सर्वे करती है फार्मेसी कॉलेजेस का, इंजीनियरिंग कॉलेजेस का, लॉज का, सारे कॉलेजेस का जो अलग-अलग ब्रांचेस हैं सबकी रिसर्च होती है, फिर रैंक दी जाती है अलग-अलग कॉलेज को, अलग-अलग यूनिवर्सिटी को। इसमें ऐसा नहीं होता कि भाई यूनिवर्सिटी को ही रैंक मिलेगी, नहीं, अगर पहले नंबर पे कोई कॉलेज भी है जो कि प्रॉपर तरीके से बी फार्मेसी करवा रहा है, बेस्ट रिजल्ट दे रहा है, बेस्ट इंस्ट्रूमेंट और बेस्ट प्लेसमेंट प्रोवाइड करवा रहा है, इस तरीके की चीजें देखने के बाद उसे रैंक दी जाती है, है ना। तो ये सारी चीजें हैं, वो भी मैं आपको समझाऊंगी, एन आई आर एफ दिखाऊंगी भी, कहाँ से आप चेक कर सकते हैं सब कुछ, क्योंकि एक ट्वेल्थ कैंडिडेट को जो एंट्रेंस एग्जाम के बारे में सोच रहा है उसे इन सारी चीजों की जानकारी होना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप लोग देश का भविष्य हो और आप लोगों को बहुत आगे जाना है, ठीक है। अभी के अभी यूट्यूब चैनल BSP Science को अभी के अभी, अ, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करें। अभी जाके प्ले स्टोर से BSP pharmacy official app download करें, वहां पे आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, वैल्यूएबल कंटेंट।
बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल कंटेंट अगर आप बी फार्मा डी फार्मा को टारगेट कर रहे हो, ठीक है, एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू मात्र निन्यानवे रुपए में कोर्सेज अवेलेबल है। निन्यानवे रुपए लिख के ले लो, कहीं भी इतने कम प्राइस में इतने बेहतरीन कंटेंट के साथ अगर आपको कोई कोर्स प्रोवाइड करवा दे, क्योंकि हमारा सिर्फ एक ही मत है कि आप लोग सक्सेस हो जाओ, आप लोगों की सक्सेस में कोई बाधा ना आए। फटाफट जाओ, विजिट करो, कॉफी के प्राइस में आपको कोर्स मिल रहा है, अभी के अभी जाके विजिट करो, ज्वाइन करो, टेस्ट पोर्टल का इस्तेमाल करो, 2000 प्लस एमसीक्यूज के साथ आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी, आप 110% अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे अगर आप तैयारी अच्छे से करते हो। मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।